Welcome to Insight Tecs. Here we will learn about power transmission element and control system. Substation equipment wiring series में हम देख रहे हैं transformer cooling control और आज हम देखेंगे पूरा cooling control का टोटल वर्किंग। सबस्टेशन के बारे में हमने बहुत सारे वीडियोस बना के रखे हुए हैं इस चैनल पे, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और आप हमारी चैनल विजिट करेंगे तो आप में आपको उसमें सब वीडियोस मिल जाएंगे, जो कि टेस्टिंग के बारे में है, सीटी टेस्टिंग, transformer टेस्टिंग, फिर वायरिंग के लिए है, फिर बैटरीज के लिए है, तो आप वो रिफ़र करिएगा। और transformer cooling control के लिए भी हमने एक सीरीज़ बना के रखी हुई है, जिसमें transformer का कूलिंग सिस्टम क्या-क्या होता है, फिर OTI और WTI का महत्व क्या होता है कूलिंग सिस्टम में, फिर transformer कूलिंग सिस्टम में AC सप्लाई का सिलेक्शन किस तरह से होता है और स्विचिंग किस तरह से होता है, और आज का video जिसमें हम देखेंगे total working of cooling system. इन सारे वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप रेफर करिएगा तो आज का video आपको ज़्यादा समझ में आएगा। पिछले वीडियोस में हमने देखा है कि जो transformer का इंसुलेशन होता है वो ड्राई इंसुलेशन होता है या ऑयल इंसुलेटेड transformer होते हैं, और जो ऑयल इंसुलेटेड transformer होते हैं उसका दो काम है कि वो transformer को कूल भी रखता है। तो transformer को कूल रखने के लिए चार जो हमारी सिस्टम्स होती है वो सिस्टम भी हमने देख के रखी है। फिर हमारा जो कूलिंग, जो ऑयल कूल करता है transformer को वो किस तरह से करता है, और ऑयल फोर्स कूलिंग में हमें फैन और ऑयल पंप का यूज़ होता है, वो हमने आगे के video में देखा है। और हमारा जो OTI and WTI है उनका कनेक्शन इस cooling control के साथ होता है कि जिससे OTI या तो WTI बढ़ जाए तो कूलिंग फैन और कूलिंग पंप ऑटोमेटिकली ऑन होते हैं। तो ये जो transformer का कूलिंग सिस्टम होता है उसमें ऑटोमेटिकली फैन पंप ऑन या तो ऑफ होते हैं। तो वो चीज़ के लिए पूरा एक सर्किट होता है और उसमें AC सप्लाई का सोर्स सिलेक्शन किस तरह से होता है वो हमने पिछले video में देखा था। और सोर्स सिलेक्शन के बाद हमारे पास cooling control जो क्यूबिक होता है उसमें दो चीज़ आती है, एक होता है three phase AC supply and second होता है सिंगल फेज AC सप्लाई। तो थ्री फेज AC सप्लाई जो है वो फैन या तो पंप को ऑन करेंगे, यानी कि उसको वर्किंग पोजीशन में लाएंगे, और सिंगल फेज AC सप्लाई होता है वो पूरी सिस्टम को कंट्रोल करता है। तो आगे देखते हैं कि वो किस तरह से होता है।
जो थ्री फ़ेज़ सप्लाई आता है वो यहाँ पे दिखाया है, उस तरह से सर्किट में आता है थ्री फ़ेज़ सप्लाई और उसके साथ जो कनेक्ट होते हैं वो फैंस होते हैं, चार फ़ैन का एक ग्रुप बनाते हैं तो उसे फ़ैन ग्रुप बोलते हैं और दो पंप होते हैं और वो ऑयल पंप वो भी एक के स्टैंड बाय में दूसरा रहता है। तो ये जो पूरा सिस्टम है वो किस तरह से काम करता है वो हम देखेंगे। तो ये थ्री फ़ेज़ सप्लाई है, उसमें सारे में एक एक एमसीबी दी गई होगी। उसके बाद ओवरलोड रिले जो होता है उसका कांटेक्ट होता है कि ओवरलोड रिले AC सप्लाई को पास होने दे। उसके बाद कॉन्टेक्टर होता है, जो कॉन्टेक्टर हमें ऑटोमेटिकली ये जो फैंस होते हैं और पंप होते हैं उनको ऑन करते हैं और उसके बाद हमारे फैन होते हैं और पंप होते हैं। तो ये सारी चीज़ ऑपरेट किस तरह से होती है वो हम देखते हैं। जैसे हमारी बात हुई कि जो थ्री फ़ेज़ सप्लाई होता है वो एमसीबी के थ्रू यहाँ पर फैन के लिए पहुँचता है और जो सिंगल फ़ेज़ सप्लाई होता है आर एंड न्यूट्रल वो कोई भी फ़ेज़ हो सकता है, उसको इस तरह के से सर्किट में लगाया हुआ होता है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले है जो ऑटो मैनुअल स्विच है, फिर यहाँ पे जो कॉन्टेक्ट्स है सारे वो OTI और WTI के कॉन्टेक्ट्स यहाँ पे दिए गए हैं और यहाँ पे सेपरेट जो भी हमारे फैंस है और या तो पंप है उसके लिए एक एक स्विच दी गई है जो कि auto manual stand by and off, ये चार पोजीशन की स्विच है। उसके बाद यहाँ पे एक टाइम डिले रिले दिया गया है और यहाँ पे कॉन्टेक्ट है ओवरलोड रिले के और ये टाइम डिले रिले का कॉन्टेक्ट है। इन सब की यूजेस क्या होता है वो हम इसमें देखेंगे और किस तरह से हमारा फैन ऑन होता है वो देखेंगे। जैसे हमारी आगे बात हुई कि जो सिलेक्टेड AC सप्लाई है वो यहाँ पे पहुँच जाता है और उसका एक सिंगल फ़ेज़ AC सप्लाई है वो कंट्रोल के लिए इस सर्किट में आता है। और सबसे पहले हमें यहाँ पर ऑटो मैनुअल स्विच दी गई है जो कि इस तरह से है। तो ये स्विच अभी ऑफ है, यानी कि आर फ़ेज़ का जो करंट है वो अभी तक यहाँ पे अंदर सर्किट में नहीं आया है। इस स्विच को हम मैनुअल में कर, कनेक्ट करें तो इस तरह से होगा और उससे पावर सप्लाई जो है वो इस तरह से यहाँ तक इस बस में पहुँच जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आर फेज का पावर सप्लाई है और यहाँ पर हमारी जो बाकी की स्विचेस है वो देखिए यहाँ पर किस तरह से है कि जो ये फैन की जो सेपरेट स्विच है वो ऑफ है, ये दूसरे की जो है वो ऑटो मोड में है, तीसरे की जो स्विच है वो ऑफ है और फोर्थ जो स्विच है वो स्टैंड बाय पोजीशन पे है। ठीक है, अभी इस ऑफ स्विच को अगर मैं यहाँ पे मैनुअल में कन्वर्ट करता हूँ तो क्या होगा, ये मैनुअल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो क्या होगा कि देखिए यहाँ पर मैनुअल लिखा है, तो हमने पिछले video में देखा है कि सिलेक्टर स्विच किस तरह से काम करती है। तो यहाँ पे सप्लाई जो है वो यहाँ पर पहुंचेगा और ये C1 का जो कॉन्टेक्टर है वो ऑपरेट होगा क्योंकि यहाँ पे न्यूट्रल है और ओवरलोड रिले अभी ऑपरेट नहीं हुआ है, इसलिए इसका कॉन्टेक्ट जो है वो क्लोज है। तो यहाँ पर C1 का कॉन्टेक्टर जो है वो ऑपरेट होगा और उसके जो कॉन्टेक्ट्स है वो यहाँ पर दिए गए हैं C1 के, तो वो ऑपरेट होंगे और हमारा फैन जो है वो चालू हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा फैन चालू होता है। अभी क्या होगा कि कभी ये फैन बंद हो जाएगा, कुछ प्रॉब्लम आ गया उसमें, तो फैन स्टॉप होगा। तो क्या होगा कि शायद ओवरलोड रिले ऑपरेट हो, तो ओवरलोड रिले जब ऑपरेट होगा तब ये कॉन्टेक्ट ओपन हो जाएगा और जो ये दूसरा कॉन्टेक्ट है वो सेम ओवरलोड रिले का कॉन्टेक्ट है, तो वो भी अपनी पोजीशन चेंज करेगा इस तरह से। यानी कि अभी क्या होगा कि जो ये आर फेज का करंट है वो इस O L O C L one contactor जो है उसको ऑपरेट करेगा। तो ये कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा, जिससे क्या होगा कि यहाँ पर जो कॉन्टेक्ट्स दिए गए हैं ओ सी एल वन के, वो कॉन्टेक्ट यहाँ पे ऑपरेट होगा। ये क्लोज होने की वजह से देखिए यहाँ पे आर फेज का जो सप्लाई है वो यहाँ से यहाँ आ रहा है, तो वो सप्लाई यहाँ टी डी आर रिले तक पहुँच जाएगा और टी डी आर रिले जो है टाइम डिले रिले वो ऑपरेट होगा और वो पाँच सेकंड का टाइम डिले होने के बाद यहाँ पर जो टी डी आर रिले का कॉन्टेक्ट है वो ऑपरेट होगा। उससे क्या होगा कि ये जो आर फेज है वो इस बस में चला आएगा। ठीक है, अभी इस बस में आ गया, उससे क्या होगा कि हमारा ये फैन बंद हो चुका है, सही है, और ये जो फोर्थ नंबर का जो फैन है उसको हम स्टैंड बाय पोजीशन में रखे हुए हैं। तो स्टैंड बाय पोजीशन यहाँ पे ये थर्ड वाली पोजीशन है और ये स्विच को हमें हमने स्टैंड बाय पोजीशन पे रखा है, इसीलिए ये पावर जो है वो यहाँ से होता हुआ ओवरलोड रिले फोर के कॉन्टेक्ट से होता हुआ C4 को ऑपरेट करेगा। जैसे ही C4 operate होगा, ये जो C4 के कॉन्टेक्ट है वो ऑपरेट होंगे और हमारा स्टैंड बाय का जो फैन है वो ऑन हो जाएगा। यानी कि आपने यहाँ पर तीन जो आपके फैंस है उसको आपने मैनुअल मोड पे रखा है और उसमें से कोई भी एक फैन अगर फेल होता है तो वो फैन बंद हो जाने के बाद स्टैंड बाय वाला फैन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। तो इस तरह से हमारा जो cooling control है वो काम करता है। ये जो OCL1 कॉन्टेक्टर है वो कॉन्टेक्टर का एक कॉन्टेक्ट यहाँ पे है, दूसरा एक कॉन्टेक्ट जो होगा वो हमारी RTCC पे आएगा और RTCC में हम हमको इंडिकेशन देगा कि हमारा जो फैन ग्रुप वन है उसका एक नंबर का फैन है वो ऑफ हो चुका है, यानी कि उसमें कुछ प्रॉब्लम है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो cooling control है उसमें स्टैंड बाय फैन वर्क करता है मैनुअल मोड में। ठीक है, हमने जो देखा वो हमारे मैनुअल मोड का ऑपरेशन था। ऑटो मोड का ऑपरेशन किस तरह से होता है, तो उसके लिए हमने transformer में OTI और WTI के कॉन्टेक्ट लिए हुए होते हैं, तो वो ऑपरेशन किस तरह से होता है वो देखते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि हमारा जो स्विच है वो मैनुअल मोड में है, तो उसको हम ऑटो मोड में कन्वर्ट करते हैं। तो जो ये पावर है आर फेज का वो अब ऑटो मोड में यानी कि इस तरफ में आएगा और यहाँ पे OTI WTI के सारे कॉन्टेक्ट्स लगे हुए हैं। तो उसमें से अगर कोई एक कॉन्टेक्ट ऑपरेट होता है, यानी कि ऑयल टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है हमारे सेट के हिसाब से, या तो WTI का टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है जो हमने सेट किया हुआ होता है, अगर उसमें से कोई एक रीच तक पहुंचता है तो वो कॉन्टेक्ट ऑपरेट होता है। तो यहाँ पर क्या है कि OTI का कॉन्टेक्ट है वो, यानी कि हम सोचते हैं कि भाई ऑयल का टेम्परेचर बढ़ गया है, तो यहाँ पे OTI का जो कॉन्टेक्ट है वो ऑपरेट होगा। उससे क्या होगा कि ये जो आर फेज का पावर है वो अभी इस बस में पहुंच गया है। ठीक है, तो ये बस जो है वो हमारा कौन सा बस है, तो यहाँ पे कनेक्शन है वो ऑटो में कनेक्शन है, सही है। तो इस तरह से ऑटो मोड सिलेक्ट हुआ है। अभी हमारी जो बाकी की फैन स्विच है वो जैसे हमने पीछे देखा था, उसी तरह से जो पहली स्विच है वो मैनुअल मोड पे है, सेकंड स्विच है वो ऑटो मोड पे है, थर्ड फ़ैन की स्विच है वो ऑफ़ है और फोर्थ फ़ैन की स्विच है वो स्टैंड बाय पोजीशन पे है। ठीक है, तो अभी ये ऑपरेशन किस तरह से होगा कि ये ऑटो मोड पे है तो यहाँ पर पावर अवेलेबल है बस में और स्विच जो है वो ऑटो सिलेक्टेड है ऑटो मोड में, तो यहाँ पे पावर यहाँ पर पहुँच जाएगा और जो ये C2 कॉन्टैक्टर है वो ऑपरेट होगा, जिससे यहाँ पर C2 कॉन्टैक्टर के जो कॉन्टैक्ट्स है वो ऑपरेट होंगे और हमारा जो फैन है वो ऑन हो जाएगा। सेम जैसे हमने आगे देखा था इसी तरह से अगर ये फैन नंबर टू में कुछ प्रॉब्लम आता है और वो फैन काम करना बंद कर देता है तो क्या होगा कि ये ओवरलोड रिले का कांटेक्ट जो है वो ऑपरेट होगा फिर से। तो ये यहाँ पर कांटेक्ट पोजीशन चेंज करेगा, जिससे क्या होगा कि हमारा जो ये OCL2 कॉन्टेक्टर है वो ऑपरेट होगा। वो ऑपरेट होने की वजह से यहाँ पर OCL का जो कॉन्टेक्ट है ये सेकंड नंबर का वो ऑपरेट होगा और हमारा जो आर फ़ेज़ का जो पावर है वो TDR रिले में पहुँच जाएगा, जिससे TDR relay time delay count करने लगेगा। जैसे ही पाँच सेकंड हो जाएगी तो हमारा ये कांटेक्ट जो है TDR रिले का वो ऑपरेट हो जाएगा और हमारे स्टैंड बाय बस में ये आर फ़ेज़ का जो पावर है वो पहुँच जाएगा। अभी यहाँ पे फोर नंबर की जो स्विच है वो हमने स्टैंड बाय पोजीशन पे रखी है, यानी कि ये स्टैंड बाय पोजीशन से पावर यहाँ तक पहुँच जाएगा। तो C4 जो कॉन्टेक्टर है वो ऑपरेट होगा और वो कॉन्टेक्टर ऑपरेट होने की वजह से C4 के कॉन्टेक्ट्स जो है वो ऑपरेट होंगे और उससे क्या होगा कि हमारा जो C4 यानी कि फोर नंबर का फैन है वो घूमना चालू कर देगा। तो इस तरह से अगर ऑटो मोड है या मैनुअल मोड है और आपने जो हाँ, आपके फैंस है उसको सारे के सारे फैंस को ऑटो मोड पे रखा है, यानी कि तीन फैन को ऑटो मोड पे रखा है और एक फैन को स्टैंड बाय मोड पे रखा है, तो जब भी तीन में से एक फैन में कुछ प्रॉब्लम आया और उसका ओवरलोड रिले ऑपरेट होगा तो स्टैंड बाय का जो फैन है वो अपने आप चालू हो जाएगा, यानी आपको एक टाइम पे तीन फैन हमेशा मिलते रहेंगे। तो इस तरह से हमारा जो स्टैंड बाय फैन है वो ऑटो मोड में काम करता है।
नॉर्मली जो हमारे ट्रांसफॉर्मर्स होते हैं उसमें दो ग्रुप्स दिए गए होते हैं, यानी कि चार फैन का एक ग्रुप, और जो हमारे ऑयल पंप होते हैं वो कभी-कभी दो ऑयल पंप होते हैं, कभी चार ऑयल पंप होते हैं। तो उसमें भी वही रहता है कि एक जो ऑयल पंप है या वो ऑटो मोड पे रहेगा या तो मैनुअल मोड पे रहेगा, और जो सेकंड पंप है वो हमारा स्टैंड बाय मोड पे रहेगा, यानी कि एक पंप बंद हो जाए तो दूसरा चालू हो जाए। तो हमारी कूलिंग सिस्टम इस तरह से काम करती है हमारे transformer, transformer में। transformer की cooling control सिस्टम किस तरह से काम करती है वो आज हमने देखा। नेक्स्ट video में आपको क्या जानना है उसके लिए आप कमेंट कीजिए और देखते रहिए Insight Tecs. Thank you.